Hello students, welcome back GAJVAKRA ACADEMY, myself randeepsingh and हम डिस्कस कर रहे हैं class 11 mathematics chapter number 8। देखो क्या कह रहा है, सीक्वेंस एंड सीरीज के ऊपर बेस है चैप्टर। इंट्रोडक्शन पार्ट डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 8.1 के लिए। तो सबसे पहले इस एक्सरसाइज के अंदर 8.1 जो है आपके पास, वहां पे हम डिस्कस करना है कि एक्चुअल में सीक्वेंस होता क्या है और सीरीज क्या होता है, इन दोनों का मतलब समझेंगे। देखो सीक्वेंस एक्चुअल में क्या होता है, ये फंक्शन होता है whose domain is a set of natural number. Domain आप समझते हो जिसकी सारी वैल्यूज इसके अंदर आती है। नेचुरल नंबर आपको पता है 1 से लेके इन्फिनिटी की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। अब इसका एक एग्जाम्पल दे रहा है कि मान लो एक जनरेशन गैप है 30 इयर्स का आपकी 10 एंसेस्टर्स के अंदर, मतलब आपके जो ऊपर वाले एंसेस्टर, एंसेस्टर कौन से होते हैं भाई, पहले मेरे एंसेस्टर हो जाएंगे, पहले पेरेंट्स हो जाएंगे, फिर ग्रैंड पेरेंट्स हो जाएंगे, पहले भाई पेरेंट्स में मदर फादर आ गए, फिर ग्रैंड मदर ग्रैंड फादर हो गए, फिर ग्रेट ग्रैंड मदर, फिर ग्रेट ग्रैंड फादर, इस तरीके से हो गया, ठीक है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि ये जो पर्सन है उसमें टोटल 300 इयर्स का वो गैप चल रहा है ना, टोटल कितना चल रहा है इन पर्सन का टाइम पीरियड 300 इयर्स का चल रहा है। अगर मैं आपसे टोटल नंबर ऑफ जनरेशन मांगू तो आप कहोगे 300 डिवाइड बाय 30 कितना आ गया 10। अब ये वाली चीज अगर आपको समझ में नहीं भी आई है तो कोई दिक्कत वाली चीज नहीं है। आप ये समझो, मैंने आपको गिवन कंडीशन यहां से दी है, गिवन कंडीशन दी है कि नंबर ऑफ पर्सन जो है ना एंसेस्टर में, भाई पहले एंसेस्टर में कितने हो जाएंगे, 2 पर्सन हो जाएंगे, फिर उसके ऊपर वाले में एंसेस्टर में जोड़ेंगे तो मदर फादर के साथ आपको ग्रैंड मदर ग्रैंड फादर भी जोड़ेंगे तो 4 हो जाएंगे। तो ऐसे करके अपन ने एक नंबर्स लिख दिया, ठीक है। अब ये जो नंबर्स लिखे गए हैं ना आपके पास, उनको क्या कहते हैं, सीक्वेंस कहते हैं। ये सारी वैल्यू सीक्वेंस में लिखी हुई है ना, numbers from what we call it is sequence. 10 numbers लिखे गए हैं, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया सीक्वेंस क्या है। चलिए आगे देखो और क्या पॉइंट्स है। अब ये जो वेरियस नंबर लिखे अपन ने पीछे 2 4 8 लाइक that, 2 4 8 16, ये फर्स्ट नंबर ए वन कहलाएगा, ये ए टू कहलाएगा, ये ए थ्री कहलाएगा, ये ए फोर कहलाएगा। इन सबको अपन मिला के क्या बोलते हैं, टर्म्स बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं अपन, टर्म्स बोलते हैं। और जो सबसे लास्ट रहेगा आपके पास वो क्या रहेगा, A N, nth term. Nth term जो रहेगी नंबर की nth position पे सीक्वेंस, उसको डिनोट करेंगे हम ए एन से। इसी को हम क्या बोलते हैं, जनरल टर्म भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, general term of the sequence. अब देखो ये अपन ने लिखा था पीछे, 2 हो गया ए वन, फोर हो गया ए टू, एट हो गया ए थ्री और लास्ट वन जो भी रहेगा काउंटिंग के हिसाब से एट एन हो गया वन जीरो टू फोर, ठीक है। बताओ समझ में आया, क्लियर है? तो अभी अपन केवल सीक्वेंस समझ रहे हैं धीरे धीरे एकदम आराम आराम से। नेक्स्ट देखते हैं, सीक्वेंस दो टाइप की हो सकती है। एक तो जिसके ना फाइनाइट नंबर है, जैसे कि 2 4 8, अभी पीछे वाले में मान लो ये दे रखे हैं तो ये फाइनाइट नंबर है, तो उसे कहेंगे फाइनाइट सीक्वेंस कहेंगे। और यही नंबर ऐसे होता डैश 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 चलता जा रहा है आपके पास सो ऑन तक, तो ये क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट सीक्वेंस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट सीक्वेंस हो जाएगा, ठीक है भाई। यहां तक समझ में आ गई बात, बिल्कुल आ गई। अब मैं आपसे ऐसा बोल रहा हूं कि अगर आपके पास कोई नंबर दे रखे हैं जो कि इवन नंबर है, जैसे कि 2 4 6 8, ये एक्चुअल में पता है क्या हो रहा है, 1 मल्टीप्लाई 2 हो रहा है, फिर 2 मल्टीप्लाई 2 हो रहा है, फिर 3 मल्टीप्लाई 2 हो रहा है, फिर 4 मल्टीप्लाई 2 हो रहा है। इसका मतलब ये आगे वाले नंबर्स देखो क्या है।
ये सारे क्या है आपके पास, नेचुरल नंबर्स है। यानी कि नेचुरल नंबर को अगर मैं टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, n belongs to natural number, तो ये टू एन किसको डिनोट कर रहा है, इवन नंबर्स को। किसको डिनोट कर रहा है, इवन नंबर्स को। यानी कि इवन नंबर्स को लिखने का जो सीक्वेंस रहेगा वो क्या रहेगा, a n equals to two n. यही अगर वैल्यू ऑड नंबर निकालनी होती, मान लो ऑड नंबर वन थ्री फाइव सेवन ऐसा है, तो मैं क्या लिखता, टू एन माइनस वन। भाई टू में से वन माइनस करूंगा तभी तो ये बचेगा, फिर टू टू या फोर में से वन माइनस करूंगा जब तो थ्री बचेगा, फिर फाइव के लिए थ्री टू या सिक्स में से वन माइनस करूंगा तभी तो बचेगा। इसका मतलब ये हुआ आपके पास कि ये जो सीक्वेंस का जो ऑर्डर है, फॉर्मूला है, वो किसके लिए है, ऑड नंबर्स है। ऑड नंबर्स निकालना हो तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो टू एन माइनस वन का ऑर्डर है या सीक्वेंस है। ये देख लो आप, क्लियर है, यहाँ पे बता दिया मैंने आपको। एन किसको बिलोंग कर रहा है, नेचुरल नंबर को बिलोंग कर रहा है। बताओ क्या समझ में नहीं आया यहाँ तक, क्लियर है, आगे बढ़े। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अपन। अगर मान लो आपको एक अरेंजमेंट दे रखा है इस तरीके से, अब सर ये तो अजीब सा लग रहा है, बिल्कुल अजीब सा लग रहा होगा, जैसे one one two three five and eight, this is a one a two a three a four a five a six. अगर यहाँ पर आप देखो ए वन की वैल्यू ए टू से सेम है और जो ए थ्री की वैल्यू है, ए थ्री की वैल्यू वो एक्चुअल में A two plus A one के साथ मिली हुई है। इसका मतलब एक पैटर्न मिल गया मुझे, क्या, a n equals to a n minus one plus a n minus two. भाई एक एन की जगह अगर यहाँ थ्री रखूं तो यहाँ क्या हो जाएगा, ए थ्री माइनस वन और a three minus two. A three minus one मतलब ए टू और ये ए थ्री माइनस टू मतलब ए वन। ये तो कह रहा हूं मैं आपसे, ये ए वन है ये, है ना। कहने का मतलब क्या है, अगर ये पैटर्न अगर फॉलो कर रही है कोई इक्वेशन तो उसे क्या कहेंगे अपन, फिबोनाची सीक्वेंस कहेंगे। उसको क्या कहेंगे, फिबोनाची सीक्वेंस कहेंगे। इस टाइप का क्वेश्चन भी दे रखा है एक्सरसाइज 8.1 में, लास्ट क्वेश्चन 14 वाला। समझ में आया? तो ये भी आपके लिए एक सीक्वेंस ही होगा, ये भी आपके लिए क्या होगा, सीक्वेंस ही होगा। और आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट देखते हैं अपन सीरीज के। अब सीरीज किसको बोलते हैं, कुछ नहीं यार, जो अपन ने same A one A two A three पढ़ा ना, उनके बीच में अगर मैं प्लस लगा दूं, यानी सम ऑफ एन टर्म्स कह दूं इनको, है ना, सम ऑफ ऑल टर्म्स कह दूं, तो वो क्या कहलाएगा, उसको हम क्या कहेंगे, सीरीज कहेंगे। बस सिंपल इतनी सी बात है। सीरीज भी दो टाइप की हो सकती है, फाइनाइट या इनफाइनाइट। अगर सीक्वेंस फाइनाइट है तो सीरीज भी फाइनाइट, अगर सीक्वेंस इनफाइनाइट है तो सीरीज भी इनफाइनाइट, सिंपल है कि नहीं। अब अगर इन सारी सम को मुझे एक साथ लिखना है तो क्या लगाना पड़ेगा मुझे यहाँ पे शॉर्ट फॉर्मूले के रूप में आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा, सिग्मा के की वैल्यू वन से स्टार्ट हो रही है और एन पर एंड होगी। देखो के की वैल्यू ये, इसको आप नीचे वाली वैल्यू को के मानो ना, वन टू से लेके एन तक स्टार्ट हो रही है और यहाँ मैंने लिख दिया ए के। ए के का मतलब क्या हुआ यहाँ पे देखना, ए के का मतलब क्या हुआ, के की वैल्यू वन रखो यहाँ पर, ए की वैल्यू क्या रखो यहाँ पर, 1 रखो, फिर के की वैल्यू 2 रखो, फिर 3 रखो, लास्ट वैल्यू क्या रखो, एन तक रखो, ए एन तक। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है यहाँ पे? तो ये अपन ने लगा दिया, सिग्मा नोटेशन सीख लिया यहाँ पर, बताओ क्लियर है यहाँ पे? तो ये होता है series concept, concept complete. Exercise 8.1 जो है आपका बहुत ज्यादा इजी है, कुछ भी नहीं है, आपको सीक्वेंस एंड सीरीज दे देगा और एन की वैल्यू देके आपको उनकी वैल्यूज फाइंड आउट करनी है, बस और कुछ नहीं है। नेक्स्ट हम एक्सरसाइज 8.2 के इंट्रोडक्शन पार्ट देखेंगे, जहां पे अपन एपी डिस्कस करेंगे, मेन जो, अ, कंसेप्ट है आपका क्लास टेंथ वाला एपी है कि नहीं। तो ये होता है कंप्लीट इंट्रो पार्ट। अगर इसमें कोई डाउट लगे तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, एंड वीडियो पसंद आए तो यार please like share and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंसेप्ट के साथ एग्जाम्पल नंबर 1 में। तब तक के लिए good bye and best of luck for your exams.